अचानक खुनर हाट पहुँचे पी एम मोदी लिटी चुखा खाया और कुलहर की चाय भी पही इतना ही नहीं उन्होंने इन चीजों के पैसे भी खुद दिये पी एम मोदी दोपहर करीब 1.30 मिनट बजे इंडिया गेट के निकट राजपत पर लगे हुनर हाट में पहुँचे और वहां लगभग 50 मिनट तक रहे इस दोरान पी एम मोदी अलग-अलग स्टॉल पर भी गए और वहां मौजूद चीजों को देखा और उनके बारे में जानकारी ले प्रधान मंत्री पहली बार किसी हुनर हाट में पहुँचे हैं प्रधान मंत्री का यह दोरा तैम नहीं था वह बुद्वार की दोपहर अचानक ही हुनर हाट पहुचे इससे वहां सभी लोग हैरान रह गए उनके पहुचने की जानकारी पाते ही अलपसंध्य कारे मंत्री मुखतार अबास नकवी जट वहां पहुचे और पी एम मोदी का स्वागत किया प्रधान मंत्री ने हुनर हाट में मौजूद एक स्टॉल पर रुक कर लिटी चोखा खाया जिसके लिए उन्होंने 120 रुपे का भुगतान किया इसके साथ ही उन्होंने दो किलहर चाय कालहा और चाय भी ली जिसमें से एक उन्होंने स्वय हम ली और दूसरी चाय नकवी को दी मोदी ने चाय के लिए भी 40 रुपे का भुगतान किया पी एम मोदी के वहां पहुचने के साथ भारी भीड जमा हो गई लोगों ने मोदी मोदी के नारे लगाए और कई ने तो उनके साथ सल्फी भी खिंचवाई बतादें कि कौशल को काम थीम पर आधारत ये हुनरहाट तेहां फरवरी से 23 फरवरी 2020 तक आयुजद किया गया है जहां देज भर के हुनर के उस्ताद दस्तकार, शिलपकार, खानसा में भाग ले रहे हैं इनमें 50 प्रतिशत से अधिक महिला दस्तकार शामिल हैं नक्वी ने बताया कि पिछले लगभग तीन सालों में हुनरहाट के माध्यम से लगभग तीन लाफ दस्तकारों, शिलपकारों, खानसामों को रोजगार और रोजगार के मके उपलब्द कराए गए हैं इनमें बड़ी संख्या में देश भर की महिला दस्तकार भी शामिल हैं इससे पहले दिल्ली, मुंबाई, प्रयागराज, लखनाओ, जैकुर, अहंदाबाद, हैदराबाद, पुड्डु चेरी, इंद और आदी स्थानों पर हुनरहाट आयोजित किया जा चुके हैं अगले हुनरहाट का आयोजन राची में 29 फरवरी से 8 मार्च 2020 तक और फिर चंडीगर में 13 मार्च से 22 मार्च 2020 तक किया जाएगा आने वाले दिनों में हुनरहाट का आयोजन गुरुग्राम, बेंगलुरू, चेनाई, कोलकाता, देहरादून, पठना, भोपाल, नागपूर, रायपूर, अमरिचर, जमू, शिमला, गुवा, कोची, गुवहाटी, भुवनेश्वर, अजमेर आधी में किया जाएगा